इस वीडियो के दौरान जो कोई भी कमेंट बॉक्स में कमेंट पूछेगा उसका जवाब दिया जाएगा। वो UP CTET, ICR, BHU से रिलेटेड किसी से भी एग्ज़ाम से हो सकता है।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं YouTube channel TASSY point. UP CATET यानी कि Uttar Pradesh combined agriculture and technology entrance test 2021 के जो APPLICATION FORM है वो रिलीज हो चुके हैं और यहाँ पर हम उसकी बुकलेट लेकर प्रस्तुत हुए हैं। उसमें सभी जानकारी दी हुई है UPCATET 2021 एग्ज़ाम से रिलेटेड, चाहे वो APPLICATION FORM की लास्ट डेट हो, चाहे वो करेक्शन की लास्ट डेट हो, चाहे वो रिजल्ट की बात हो, एग्ज़ाम की बात हो, या फिर सीट्स, फीस, किसी भी चीज़ से रिलेटेड कोई भी यहाँ पर चीज़ है वो सभी इस बुकलेट में दी गई होती है। तो इस बुकलेट के माध्यम से हम आपको बहुत सारी चीज़ें समझाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर अगर हम नीचे जाएं इस बुकलेट में तो आप यहाँ पर देख पाएंगे कि कब को कब से आपका ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुका है। तो यहाँ पर 28 फरवरी से 15 अप्रैल
2021 के शाम 5 बजे तक ही आप APPLICATION FORM भर सकते हैं, यानी कि 15 अप्रैल के शाम 5 बजे तक आपका फॉर्म भर जाना चाहिए।
की जो APPLICATION FORM की फ़ीस भरने की अंतिम तिथि है वो है 16 अप्रैल। इसके बाद आवेदन पत्र संशोधन, यानी कि अगर आपकी कुछ गलती हो गई है फॉर्म भरने में तो उसको आप 17 से 20 अप्रैल शाम 5 बजे तक ठीक कर सकते हैं। इसके बाद आपका जो admit card है वो 1 जून 2021 को रिलीज़ कर दिया जाएगा और आपकी जो EXAM DATE है वो 16 और 17 जून को होगी। इसके बाद आपका जो रिज़ल्ट है वो 30 जून को रिलीज़ कर दिया जाएगा। रिज़ल्ट रिलीज़ होने के बाद आपकी जो काउंसलिंग है वे स्टार्ट हो जाएंगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, प्रथम ऑनलाइन काउंसलिंग जो आपकी 5 से 7 जुलाई से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इस प्रकार से आपकी सेकंड राउंड की काउंसलिंग होगी और फिर थर्ड राउंड की काउंसलिंग होगी और उसके बाद एक अतिरिक्त विशेष ऑफलाइन काउंसलिंग होगी। तो इस प्रकार से काउंसलिंग के वक्त हम आपको सभी इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे। फ़िलहाल तो आप ये रखिए कि आप APPLICATION FORM अच्छे से भर पाएँ। तो यहाँ पर कुछ जानकारी दी गई है जो आपको पता होनी चाहिए कि UPCATET 2021 का जो APPLICATION FORM है वो केवल ऑनलाइन ही भरा जाएगा। इसके साथ साथ आप जो ये बुकलेट है वो U P CATET admissions dot O R G या फिर W W W dot S V B P U A T dot A C dot in website से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ आप ऑनलाइन आवेदन का जो लिंक है वो इन दोनों वेबसाइट में से किसी पर भी आपको मिल सकता है, दोनों पर मौजूद है। उसके साथ साथ आपको ऑनलाइन आवेदन करते समय अपने आधार नंबर की आवश्यकता होगी। आपके पास एक मोबाइल नंबर होना चाहिए और एक ईमेल आईडी होनी चाहिए जो आपकी पर्सनल हो। Aadhaar card, mobile number, email ID के साथ साथ आपके पास एक पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो ज़रूर होनी चाहिए। और उसके साथ साथ आपके पास आपकी जो डॉक्यूमेंट्स हैं आपके टेंथ के, ट्वेल्थ के, वे सभी आपके पास मौजूद होने चाहिए, तभी आप अच्छे से अपना APPLICATION FORM भर सकेंगे।
कई स्टूडेंट्स हमसे एलिजिबिलिटी के बारे में पूछते हैं कि बीएससी Agriculture के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, बीवीएससी के लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। हमने वो एक वीडियो में डिस्कस कर दिया है, आप यहाँ पर साइड में उसका आई बटन पर लिंक आ गया होगा, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। और हम यहाँ पर एक बार और बता दें कि बीएससी ऑनर्स Agriculture के लिए आपके पास Agriculture, पीसीबी, पीसीएम में से कोई भी आपके पास ट्वेल्थ में था तो आप एलिजिबल हैं बीएससी Agriculture में एडमिशन के लिए। इसके साथ साथ हॉर्टिकल्चर की बात करें तो हॉर्टिकल्चर में भी आपके पास कोई भी अगर आपके पास इन तीनों में से था तो आप एलिजिबल हैं। फॉरेस्ट्री में भी आप तीनों के लिए एलिजिबल हैं। बी एफ एस सी यानी कि बैचलर्स इन फिशरी साइंस, तो आपके पास अगर Agriculture साइंस थी या फिर बी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी ट्वेल्थ में तो आप एलिजिबल होंगे। बी वी एस सी और एनिमल हस्बेंड्री की बात करें तो यहाँ पर आपके पास पी सी बी होनी चाहिए, यानी कि केवल जो बायोलॉजी से जिन्होंने ट्वेल्थ कर रखी है केवल वे ही इसमें एलिजिबल हैं, और वे भी वे जिनके फिफ्टी परसेंट मार्क हैं पी सी बी में, अगर वे जनरल या ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, और अगर वे एससी एसटी से बिलोंग करते हैं तो उनके जो परसेंटेज मार्क्स होने चाहिए forty seven point five percent minimum होने चाहिए। इस प्रकार से आप सभी के एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं यूनिवर्सिटी वाइज सीट की कि कितनी सीट्स किस यूनिवर्सिटी में किस प्रोग्राम के लिए रखी गई हैं। तो यहाँ पर बीएससी ऑनर्स Agriculture की बात करें तो यूनिवर्सिटी कैंपस यानी कि मेन कैंपस में यहाँ पर सीएसए की बात करें तो टोटल 114 सीट हैं। 114 में से 77 फ्री सीट हैं, 25 पेड सीट हैं और एनआरआई की 12 सीट हैं। तो कुछ स्टूडेंट्स में से पूछते हैं कि फ्री और पेड में इनमें क्या अंतर होता है। तो अगर मैं बीएससी ऑनर्स Agriculture की बात करूँ तो इसमें फ्री में आपको नॉर्मल फ़ीस देनी होती है, लेकिन जो पेड सीट होती है उसमें आपको फिफ्टी थाउजेंड पर ईयर ज़्यादा देना होता है, यानी कि हर साल आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपये ज़्यादा देना होगा। तो ये अंतर आता है सबसे बड़ा पेड सीट और फ्री सीट में। बात करें एनआरआई सीट की तो एनआरआई सीट में आपको एक लाख रुपये ज़्यादा देना होता है पर ईयर। तो ये डिफरेंस होता है फ़ीस में, जिसकी वजह से यहाँ पर फ्री, पेड और एनआरआई लिखा हुआ है। और एनआरआई मेन मेनली उन स्टूडेंट्स के लिए होती है जो बाहर से बाहर रहते हैं, जिनके जो पूर्वज थे वो उत्तर प्रदेश में रहते थे, तो उनके लिए मेनली होता है ये सब। तो इस प्रकार से अगर हम बी वी एस सी की बात करें इसमें तो बी वी एस सी में सीट जो है केवल Acharya Narendra university of agriculture and technology में है और S V P U A T Meerut में है। तो यहाँ पर आप सीटों की संख्या देख सकते हैं कि 68 जो सीट्स हैं वे एन डी यू ए टी में है और 68 ही सीट्स जो हैं वे सरदार वल्लभ भाई पटेल यूनिवर्सिटी में हैं। जिन सी सिक्सटी एट सीट्स में से 50 सीट्स फ्री, फ्री, फ्री हैं, पेड सीट 12 हैं, एन आर आई सीट 6 हैं। सरदार वल्लभ भाई पटेल में 40 सीट फ्री हैं, 20 सीट पेड हैं और 8 सीट एन आर आई हैं। यानी कि टोटल की अगर हम बात करें तो टोटल 138 सीट हैं यहाँ पर, 136 सीट्स हैं बी वी एस सी की टोटल।
तो यानी कि अगर आपको बी वी एस सी लेना है, आपके पास बायो है, तो आपको अच्छे से इसकी प्रिपरेशन करनी होगी। हमने भी इसकी प्रिपरेशन के लिए अपना ऐप लॉन्च कर दिया है। आप TASSY point सर्च करके प्ले स्टोर में से एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, जिस पे हम पाँच मार्च से अपना जो बैच है वो स्टार्ट कर रहे हैं। आप उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। तो UPCATET के लिए वो ख़ास तौर पर चलाया गया है पूरा एप्लीकेशन, तो उसके लिए हमें सपोर्ट करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप एग्रीकल्चर की किसी भी I C R, B H U या UPCATET की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम क्वेश्चन पेपर की बात करें तो क्वेश्चन पेपर में यहाँ पर पीसीबी के लिए बात करें तो जीके के 20 क्वेश्चन, फिजिक्स के 50 क्वेश्चन, केमिस्ट्री के 50 क्वेश्चन और बायोलॉजी के 80 क्वेश्चन, टोटल 200 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सभी किसी भी ग्रुप के हो चाहे स्टूडेंट आप, सभी में 200 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पीसीएम में मैथ के 80, केमिस्ट्री के 50, फिजिक्स के 50, जीके के 20। तो बहुत से स्टूडेंट्स का सवाल होता है कि जीके की वे तैयारी कहाँ से करें, यानी कि जीएस की तैयारी वे कहाँ से करें। तो जीएस की कुछ स्पेशल तैयारी करने की ज़रूरत नहीं होती, आप बिना पढ़े भी 8 से 10 या 8 से 12 क्वेश्चन आराम से कर सकते हैं। ये नॉर्मल सवाल पूछे जाते हैं जो आपको पता होते हैं, ये केवल अवेयरनेस के लिए पूछे जाते हैं सवाल। इसके बाद पीएजी की बात करें तो पीएजी का आप देख सकते हैं किस प्रकार से कितने कितने क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं, टोटल 200 क्वेश्चन। और यहाँ पर पीएचएस की बात करें तो पीएचएस में भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पे अगर मेनली डेट की बात करें तो यूजी जो प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं, यानी कि जो यूजी में एडमिशन लेना चाहते हैं, बीएससी, बीवीएससी, बीटेक, इनमें एडमिशन लेना चाहते हैं, तो उनका जो एग्ज़ाम है वो 16 तारीख को 9 बजे से 12 बजे तक 3 घंटे का एग्ज़ाम होगा। उसके बाद सिलेबस की बात करें तो सिलेबस आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सभी स्नातक पाठ्यक्रमों के लिए संबंधित विषयों का यूपी बोर्ड द्वारा निर्धारित इंटरमीडिएट परीक्षा का सिलेबस, यानी कि यूपी बोर्ड में जो इंटरमीडिएट परीक्षा का सिलेबस है वो ही इसमें एग्ज़ाम में पूछा जाने वाला है, तो उसी के अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारी करें। इसके बाद अगर हम मार्किंग की बात करें तो इवैल्यूएशन में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि UPCATET 2021 के सभी प्रवेश परीक्षाओं के मूल्यांकन हेतु ऋणात्मक अंकन किया जाएगा, यानी कि निगेटिव मार्किंग होगी इस वाले एग्ज़ाम में। थ्री मार्क्स दिए जाएंगे, अगर आपका क्वेश्चन राइट जाता है तो उस आपको तीन नंबर दिए जाएंगे, और अगर आप क्वेश्चन गलत करते हो तो उसके लिए आपका एक मार्क काट लिया जाएगा। कट ऑफ की बात करें तो यहाँ पर नॉर्मल कट ऑफ दे रखी है कि मिनिमम इतने नंबर तो होने ही चाहिए। अगर आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या फिर जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो न्यूनतम बीस परसेंट आपके मार्क्स होने चाहिए, और एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो मिनिमम टेन परसेंट होने चाहिए। अगर हम बात करें एग्ज़ाम सेंटर्स की तो टोटल यहाँ पर आठ एग्ज़ाम सेंटर हैं, अयोध्या, बांदा, वाराणसी, लखनऊ, कानपुर, आगरा, बरेली, मेरठ। तो यहाँ पर टोटल एट इस बार एग्ज़ाम सेंटर बनाए गए हैं, पिछली बार छः ही थे। और यहाँ पर अगर वेटेज की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बीवीएससी और एएच यानी कि वेटरनरी साइंस को छोड़कर सभी कोर्सों के लिए दो प्रतिशत वेटेज मिलेगा, जो भी स्पोर्ट्स पर्सन है जिसने राज्य स्तरीय या फिर अंतर विश्वविद्यालय स्तर पर प्रतिनिधित्व कर रखा है। यहाँ पर अगर एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो वर्ग सामान्य एवं पिछड़ा वर्ग को बारह सौ पचास रुपये जमा करने हैं, अनुसूचित जाति एस सी एस टी को एक हज़ार पचास। इसके बाद अगर ऑनलाइन आवेदन कैसे करें यानी कि इसकी बात करें तो हाउ टू अप्लाई ऑनलाइन, तो इसके लिए हम कल मॉर्निंग में आपको एक वीडियो प्रोवाइड करा देंगे जिसमें हम रियल में एक स्टूडेंट का APPLICATION FORM भर के दिखाएंगे। तो आप उस प्रकार से उसको फॉलो करके अपना APPLICATION FORM भर सकते हैं ताकि कोई भी मिस्टेक ना हो APPLICATION FORM में। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हम इसी प्रकार से Agriculture के स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म करते रहते हैं और इस बार हम Agriculture स्टूडेंट्स की कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी भी कराने वाले हैं। एप्लीकेशन आप इंस्टॉल कर सकते हैं प्ले स्टोर पर जाकर TASSY POINT नाम डालकर आप उसको इंस्टॉल कर लें। हम वहाँ पर पाँच मार्च से अपनी क्लास स्टार्ट शुरू कर देंगे। इसके साथ साथ आप अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इस चैनल को शेयर करें ताकि उनकी मदद हो सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।